नमस्कार, मैं राजपुरोहित मधुर जी, आप देख रहे हैं astro tak. श्रावण माह के पवित्र महीने में बहुत सारे लोग हैं जो महामृत्युंजय का जप करते हैं और जो विगत हर प्रत्येक माह में करते रहते हैं, प्रत्येक दिन करते रहते हैं। वास्तविक रूप से प्रत्येक दिन करने से और इस श्रावण माह में महामृत्युंजय मंत्र का जप करने से या ब्राह्मण वैदिक विद्वानों को कराने से उनके साथ क्या लाभ मिल सकता है? महामृत्युंजय अर्थात जो मृत्यु पर विजय प्राप्त करने वाला हो, जो काल पर विजय प्राप्त करने वाला हो, अर्थात जो कालों के काल हैं वो साक्षात महाकाल कहे जाते हैं। तो ऐसे में जब मानव तमाम प्रकार से बहुत निराश हो जाता है, अनेक रास्तों से निराश हो जाता है, सब कुछ करके निराश हो जाता है और अपने वो जीवन शैली में किसी भी बीमारी से, लंबी बीमारी से जूझ रहा हो, जहां डॉक्टर भी, जहां हॉस्पिटल भी हाथ उठा लेते हैं, वहां पर महामृत्युंजय की शरण ली जाती है। बहुत बड़े-बड़े वैज्ञानिकों ने इस पर शोध किया, लेकिन आज तक शोध ही करते रहे। क्यों? क्योंकि शिव की महिमा अपरंपार है, शिव निराकार हैं, शिव ओंकार हैं, शिव कण कण में व्याप्त हैं। तो ऐसे में महामृत्युंजय की जो भूमिका है वो कितना मायने रखती है। आपने सुना होगा, सत्यवान के प्राण यमराज एक बार हर के ले गए, अर्थात उनके प्राण लेकर के यमराज चले गए। और ऐसे में सावित्री बहुत ही चिंतित हुई। सावित्री के विलाप करने से भगवान शिव, भगवान नारायण कहीं ना कहीं प्रसन्न हुए। उस प्रसन्नता में उनको वरदान तो प्राप्त, पुत्र प्राप्ति का दे दिया, लेकिन ऐसी परिस्थिति में जब पति चला गया हो तो पुत्र की प्राप्ति संभव कैसे हो? और वो सावित्री एक ऐसी जो है देवी का नाम, एक ऐसी प्रतिभा का नाम जो समाज के लिए एक बहुत बड़ा वरदान बन करके साबित हुई। आज भी कथाएं व्यक्ति अपने जीवन में धारण करके, धर्म को धारण करके चलते हैं कि जिस प्रकार से सावित्री के अटल विश्वास पर, सावित्री के अखंड भक्ति पर सत्यवान के प्राण यमराज को वापस करने पड़े। तो ऐसे में आप समझिए कि जो व्यक्ति मृत्यु से जूझ रहा हो, जो व्यक्ति का प्राण संकटों से जूझ रहा हो, जो तमाम प्रकार के बंधनों से बंधा हुआ है, जो तमाम प्रकार से भय से युक्त है, जुड़ा हुआ है, जो तमाम बाधाओं से ग्रसित है, ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में महामृत्युंजय की शरण लेनी चाहिए। महामृत्युंजय की शरण जब आप ले लेंगे तो आपके जीवन में वास्तव में भय से आप मुक्त हो जाएंगे, रोग मुक्त हो जाएंगे। आप अगर उस रोग की सैया पर लंबे समय से विराजमान हैं तो आप वहां से उठ करके चलने लगेंगे। और ये चीज़ें शास्त्रों में लिखित नहीं, ये प्रैक्टिकल की गई हुई बातें हैं। अर्थात एक ब्राह्मण, एक पुरोहित के तौर पर ये चीज़ें हम स्वयं आपको बता रहे हैं कि हमने इतने कम आयु में उस महामृत्युंजय मंत्र को धारण करके कई सारे ऐसे व्यक्ति के जीवन में कहीं ना कहीं उनका जीवन पुनः उनका प्राण एक वरदान के रूप में प्राप्त होते देखा है। तो इस श्रावण माह में महामृत्युंजय जप करें, स्वयं करें या ब्राह्मणों से, वैदिक विद्वानों से कराएं। वस्तुतः देखिए, जब तक अगर समस्या है तो समस्या का समाधान गुरु के पास, संत के पास, ब्राह्मण के पास, पुरोहितों के पास आपको जा करके उसका समाधान करना चाहिए। अगर आप स्वयं से साधक बनने की प्रक्रिया की तरफ बढ़ते हैं और आप पहले से तमाम अवसादों से युक्त हैं, आपके साथ समस्याएं जुड़ी हुई हैं, तो जब आप धर्म की तरफ बढ़ते हैं तो उस धर्म की दिशा में चल तो पड़ते हैं, लेकिन वो उस परिवार की संपूर्ण आधी व्याधि, जरा, पीड़ा, वो सब कुछ आपको लेकर के गिरा देती है। अर्थात आप जो चल रहे होते हैं वो एक बेड पे आ जाते हैं। तो इसलिए ये वाली भूल ना करें, आप किसी गुरु, ब्राह्मण, पुरोहित या संत महात्माओं का संरक्षण लें और उसमें महामृत्युंजय का अनुसरण करें। महामृत्युंजय मंत्र जप करने के बाद आपके जीवन में यदि बड़ी से बड़ी बीमारी है तो उसका समूल विनाश हो जाता है। यदि कोई कार्य जो बहुत लंबे समय से बंधा हुआ आपको महसूस होता है कि ये कार्य हो ही नहीं पा रहा है, वहाँ भी एक आशा और किरण की उम्मीद आपको दिखाई पड़ने लगती है। आदि तमाम प्रकार से महामृत्युंजय की जितना वर्णन किया जाए, भगवान शिव की कृपा उसमें एक एक शब्द में, एक एक अक्षर में व्याप्त है। ऐसे में महामृत्युंजय मंत्र की आवश्यकता प्रत्येक व्यक्ति को है। जब आप महामृत्युंजय मंत्र को अपने जीवन में धारण करें तो रुद्राक्ष की माला पर उसका जप करें। ध्यान रहे कि अगर आप कार्य क्षेत्र में कार्य करने के लिए आगे जाते हैं तो रुद्राक्ष की माला पर अगर प्रतिदिन जप करते हैं तो एक माला ऐसी रखें जिसमें जप करके और वो पूजन स्थल पर ही रख दें। लेकिन एक रुद्राक्ष की माला आप ऐसी धारण करें कि यदि रास्ते में या आप नौकरी, व्यापार, व्यवसाय करते हैं या कहीं सुदूर यात्रा करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार की नकारात्मकता आप पर हावी ना हो, आप बहुत एनर्जेटिक रहें। इसलिए रुद्राक्ष की माला जो धारण करें उस पर भी महामृत्युंजय या पंचाक्षर मंत्र का जप करके उसे धारण करें। लोग जैसे कहते हैं, शास्त्रों में मान्यता है कि जप की हुई माला को धारण नहीं करना चाहिए। बिल्कुल सत्य है, नहीं करना चाहिए, लेकिन जिस माला को हमने धारण किया है वो ऊर्जावान कैसे बनेगी? हमारे पास यदि कोई शस्त्र है तो उस शस्त्र में ऊर्जा होना भी आवश्यक है। इसलिए एक माला ऐसी हो जिसका जप आप निरंतर करते हो, उसे पूजन स्थल पर रखें। दूसरी माला एक ऐसी हो जो आप अपने गले में भी धारण करें, परंतु उस पर भी जप करके ही धारण करें। तो ऐसे में महामृत्युंजय जप इस श्रावण माह में करने से व्यक्ति के जीवन की रोग, दोष, भय आदि तमाम प्रकार से मुक्ति मिलेगी। श्रावण माह में महामृत्युंजय जप करने का एक नियम है। नियम ये है, आप प्रातः काल कर सकते हैं इस जप को, जब स्नान ध्यान करके एक शुद्ध आसन पर और श्वेत वस्त्र में बिल्कुल बैठ करके धोती पहन करके ऊपर से अंग वस्त्र, अधो वस्त्र जो गमछा होता है उसको धारण करें और भगवान शिव को अपने समीप रख करके उनको, उनका विधिवत पूजन करें और तत्पश्चात पूजन करने के बाद एक दीपक जल रहा हो और उसी की त्राटक क्रिया को करते हुए महामृत्युंजय जप करें।
महामृत्युंजय जप करने से घर में किसी भी व्यक्ति से अगर कोई रोग से पीड़ित है, किसी भी रोग से पीड़ित है, तो उस पर विजय प्राप्ति की जा सकती है। वस्तुतः नियम से, आचरण से, शालीनता से, सौम्यता से, श्रद्धा और विश्वास के साथ यदि जप किया जाएगा तो वह जप जरूर फलीभूत होगा। इसलिए श्रावण माह में भगवान शिव का जप, महामृत्युंजय जप आपके लिए रामबाण साबित हो, आपके लिए जीवन में एक नई दिशा और दशा लेकर के आए। इस श्रावण माह का जो महामृत्युंजय जप होगा वास्तव में कहीं ना कहीं, क्योंकि ऐसा संयोग लगभग छिहत्तर वर्षों बाद, 76 इयर्स के बाद ऐसा योग बन रहा है जो इस श्रावण माह में प्रत्येक दिन मनुष्य को कहीं ना कहीं शक्तियों से, ऊर्जा से लबालब भरने का कार्य करेगा। तो ऐसे में महामृत्युंजय प्रत्येक मानव को करना चाहिए, माताओं को भी करना चाहिए, बहनों को भी करना चाहिए। जो व्यक्ति अपने जीवन में ऊर्जावान नहीं है, तमाम प्रकार के अवसादों से ग्रसित है, वो महामृत्युंजय की शरण ले सकता है। यदि अधिक भयावह बीमारियों से आप पीड़ित हैं तो आप महामृत्युंजय वैदिक विद्वानों से ही संपन्न कराएं। महामृत्युंजय भगवान शिव की जितनी महिमा गाई जाए उतना ही कम है। आप तमाम प्रकार के ऐसे वीडियोस, ऐसी जानकारियों के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें astro tak पर। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।